Hello students, my name is Zeba Akhtar, I am your chemistry faculty. और जैसा कि आप जानते हैं कि हम नॉन मेटल वाला चैप्टर पढ़ रहे थे, तो उसमें हमने पाँच लेक्चर कंप्लीट कर लिए हैं। ये है हमारा लेक्चर नंबर सिक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर नंबर सिक्स। आज हमें पढ़ना है स्टेप नंबर थ्री। स्टेप वन और टू में हमने ये पढ़ लिया कि मेटल को कैसे निकाला जाता है किसी और में से, उसमें से इम्प्योरिटीज कैसे हटाई जाती हैं। साथ ही उसमें पढ़ा हमने कि रिडक्शन कैसे किया जाता है, जो ऑक्साइड्स हैं उनको रिड्यूस कैसे किया जाता है, उनमें से ऑक्सीजन को हटा करके मेटल को कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ओके, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टेप नंबर थ्री। तो बच्चों स्टेप थ्री में, स्टेप थ्री है हमारी refining of crude metal. Crude metal यानी कि जो हमने मेटल निकाल लिया था, अभी भी उसमें कुछ इम्प्योरिटीज रिमेनिंग है कुछ जगह पर, तो आप इसको डायरेक्टली यूज कर सकते हो, एज अ क्रूड मेटल भी आप उसको यूज कर सकते हो। लेकिन कुछ जगह पर क्या होता है कि हमें उसकी बिल्कुल प्योर फॉर्म चाहिए होती है। किसकी? मेटल की। मेटल की हमें प्योर फॉर्म चाहिए, तो फिर हमें स्टेप नंबर थ्री फॉलो करना पड़ता है, रिफाइनिंग ऑफ क्रूड मेटल। तो बच्चों रिफाइनिंग अगर आपको करनी है क्रूड मेटल की, तो आपको रिफाइनिंग क्यों करनी है? क्योंकि आपको प्योर मेटल चाहिए, राइट। अब प्योर मेटल आपको कैसे मिलेगा? आपको तीन मेथड्स लगाने पड़ेंगे। कोई भी तीन आप लगा सकते हैं, या तो आप लिक्वेशन कर सकते हैं, या फिर आप डिस्टिलेशन कर सकते हैं, या फिर आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कर सकते हैं। तो ये तीन मेथड हैं, आज के टॉपिक हैं ये। आज मैं आपको <clears throat> सॉरी आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ ये तीन मेथड्स, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं लिक्वेशन। तो स्टेप थ्री में फर्स्ट हमारा मेथड है आज का लिक्वेशन। लिक्वेशन क्या होता है मैं आपको सिखाऊँगी। सबसे पहले हम डायग्राम के थ्रू समझते हैं। देखिए इसमें एक फर्नेस होती है, फर्नेस कुछ आपको इस तरीके की दिखाई दे रही है, और यहाँ पर क्या होता है, स्लोप होता है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले कंटेनर लेके आएँगे, फिर उसके बाद यहाँ पर आग लगाएँगे, यानी कि फर्नेस। फर्नेस में आप जानते हैं ना, भट्टी में आग जलती रहती है, है ना। तो देखिए यहाँ पे आपको स्लोप दिखाई दे रहा है, इसका स्ट्रक्चर कुछ इसी तरीके का होता है, और यहाँ पर क्या होता है, स्लोप होता है। अब उस स्लोप के ऊपर हमें क्या रखना है, स्लोपिंग हर्थ रखना है। और जैसे ही यहाँ पर आपने इम्प्योर मेटल को ऐड किया तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि ये फर्नेस बहुत ही ज्यादा गर्म है, यहाँ पे टेम्परेचर हाई है, तो उसकी वजह से क्या होगा, मेटल मेल्ट हो जाएगा। आपका जो मेटल है, क्रूड मेटल, वो क्या होगा, मेल्ट हो जाएगा। और मेल्ट होने के बाद क्या होगा, वो मेल्ट होकर इस कंटेनर में आ जाएगा। और देखिए यहाँ पर आपको ये वाला रीजन दिख रहा है, इस रीजन में इम्प्योरिटीज यही रह गई। क्यों रह गई? क्योंकि जो इम्प्योरिटीज हैं और जो मेटल है उन दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? मेल्टिंग पॉइंट में डिफरेंस है। इसलिए जो आपका metal था वो जल्दी मेल्ट होकर कंटेनर में आ गया और जो इम्प्योरिटी थी उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई है, वो और ज़्यादा टेम्परेचर देने पर मेल्ट होगी, इसलिए वो यहाँ पर ही आपको मिल गई, ठीक है, यहाँ पर ही वो रुक गई, ठीक। अब देखिए यहाँ पे हम इसको थ्योरी की हेल्प से समझते हैं। This is based on the principle, this is based on the principle, कौन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है कि जो metal है बच्चों आपका वो रिफाइन हो जाएगा इजीली, इजीली आपका metal रिफाइन हो जाएगा फिजिबल फॉर्म में, ठीक है, यानी कि मेल्ट हो जाएगा इजीली। किस मेथड से? लिक्वेशन के मेथड से। But the impurities do not fuse easily. Metal तो फ्यूज हो जाएगा इजीली, लेकिन जो आपकी इम्प्योरिटी है वो फ्यूज नहीं होगी। यहाँ पे लिखा है फ्यूज इजीली, है ना, that means कि वो जल्दी मेल्ट हो जाएगा। क्यों मेल्ट हो जाएगा? क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट कम है किसका? Metal का। The impure metal is placed on the sloping hearth, यानी कि जो स्लोप बना हुआ है इस पे हमने metal को ऐड किया, ठीक है। अभी मैं आपको एनिमेशन दोबारा से दिखाती हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। देखिए अब आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे metal आया, metal यहाँ पर मेल्ट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि आपने फर्नेस को बर्न किया हुआ है, यहाँ पे जल रही है फर्नेस। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे सारी इम्प्योरिटी रुक गई और प्योर metal आपको कंटेनर में मिल गया, ठीक है। क्लियर है सभी को इतना? देखिए the impure metal placed on the sloping hearth, impure metal को हमने इसमें ऐड किया और ऐड करने पर क्या हुआ, वो धीरे-धीरे मेल्ट होना शुरू हो गया क्योंकि वो फ्यूजिबल था, ठीक। The metal melts and slows, uh, flows down, यानी कि मेल्ट होकर वो पिघल कर नीचे आ जाएगा और जो भी इम्प्योरिटी है, इम्प्योरिटी कहाँ रह जाएगी बच्चों, इसी स्लोप पर रह जाएगी। क्लियर है इतना? इतना समझ आ गया आपको? आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो आपकी इम्प्योरिटी है और जो आपका क्रूड metal है, दोनों में मेल्टिंग पॉइंट में डिफरेंस है, ठीक है बच्चों। The, this method is used for refining the metal having low melting point, यानी कि ये मेथड जो लिक्वेशन का मेथड है वो आप कब लगाएँगे, जब metal की जो आपकी मेटल्स हैं जैसे कि जिंक, लेड और बिस्मिथ, इनमें मेल्टिंग पॉइंट में डिफरेंस हो, यानी कि मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे लो होना चाहिए और इनमें जो इम्प्योरिटी है उसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होना चाहिए, तब आप ये मेथड अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है इतना? नेक्स्ट है हमारा टॉपिक लिक्विड, डिस्टिलेशन। लिक्वेशन हम पढ़ चुके हैं। डिस्टिलेशन में कुछ इस तरीके का सेटअप होता है, आप नाइन्थ क्लास में इसे पढ़ चुके हैं। तो नाइन्थ क्लास में अगर आपने पढ़ा है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन या फिर डिस्टिलेशन, तो ये भी बिल्कुल सेम मेथड है, लेकिन यहाँ पे हमने जो लिक्विड लिए हैं फर्स्ट लिक्विड और सेकंड लिक्विड। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट लिक्विड किस लिए लिखा है, फर्स्ट लिक्विड का मतलब है यहाँ पे जो आपका मेल्टेड metal है वो, और सेकेंड लिक्विड क्या है, जो उसमें इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है। अब क्योंकि यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस है, किसमें, इम्प्योरिटीज में और metal में। देखिए, this method is used for purification of volatile metals. यहाँ पर वॉलेटाइल मेटल्स का यूज कर रहे हैं हम इस मेथड में। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो इवेपोरेट हो जाते हैं इजीली, वेपर जल्दी बन जाती है उनकी। Impure metal is heated and its vapour are separately condensed in a receiver. That means कि देखिए यहाँ पे आपके पास दो लिक्विड हैं, दो लिक्विड का मिक्सचर है। एक है आपके पास metal, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ क्रूड metal. क्रूड metal मतलब जो आपने metal को एक्सट्रैक्ट किया था वो, और साथ ही इसमें क्या प्रेजेंट है, इम्प्योरिटीज। ठीक है बच्चों, इसमें क्या प्रेजेंट है, इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है। इतना क्लियर है? देखिए यहाँ पे मिक्सचर ले लिया आपने किसका, क्रूड metal का और इम्प्योरिटी का। अब क्योंकि इनकी बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस है बच्चों, तो धीरे-धीरे यहाँ पे इवेपोरेशन स्टार्ट होगा। जैसे ही क्रूड metal को हीट मिलेगी तो वो इवेपोरेट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, और कंडेंस होकर किसमें आ जाएगा, आपके फ्लास्क में आ जाएगा। तो ये क्या है बच्चों, आपका फ्लास्क। ओके, ये सेटअप आप पढ़ चुके हैं नाइन्थ क्लास में। यहाँ पर फ्लास्क लगा हुआ है, यहाँ पर आपका बर्नर लगा हुआ है। ओके, क्लियर है, स्टैंड है, इतना तो आप जानते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल करना ये है कि आपको यहाँ पे मिक्सचर लेना है। मिक्सचर कौन सा है यहाँ पे, क्रूड metal और इम्प्योरिटीज का। That means कि जो आपका क्रूड metal है उसमें अभी भी कुछ ऐसी इम्प्योरिटीज बची हुई हैं जो कि डिस्टिलेशन के मेथड से रिमूव कर सकते हैं आप। देखिए जैसे आपने हीट प्रोवाइड की तो फर्स्ट ऑफ ऑल कौन इवेपोरेट होगा, क्रूड metal. क्यों होगा? क्योंकि उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कम है एज कंपेयर टू इम्प्योरिटीज, ठीक, क्योंकि वो जल्दी वॉलेटाइल हो रहा है। This method is used for refining the metal having low boiling point. तो यहाँ पर ये मेथड उन्हीं मेटल्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं जिनका बॉइलिंग पॉइंट कैसा हो, कम हो, just like mercury, cadmium and zinc. Mercury, cadmium and zinc, इन्हीं मेटल्स के लिए आप डिस्टिलेशन का, रिफाइनिंग का मेथड लगा सकते हो। क्लियर है इतना? ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग। ये बहुत ही बेसिक और अच्छा मेथड है रिफाइनिंग के लिए।
This is most general and widely used method for the refining of impure metals. देखिए ये क्या है, बहुत ही जनरल और वाइडली यूज्ड होने वाला मेथड है। इसके बारे में आपने सुना भी होगा कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग करके Metal को अलग किया जा रहा है। Many method, uh, many metals such as copper, zinc, tin, यानी कि इस तरीके के जो मेटल्स होते हैं copper, zinc, tin, silver, gold etcetera, refine उन्हें साफ किया जाता है बाय इलेक्ट्री-, इलेक्ट्रोलाइटिकली, यानी कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के थ्रू उन मेटल्स को आप क्या कर सकते हो, अलग कर सकते हो। It is based upon the phenomenon of electrolysis, यानी कि इलेक्ट्रोलाइसिस के फेनोमेनन पर बेस्ड है। That means यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। ठीक है, कौन सा मेथड यहाँ पे फॉलो हो रहा है, कौन सी रिएक्शन होती है यहाँ पे, इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन यहाँ पे लग रहा है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन हो रही है by the help of electricity. The, uh, the soluble impurities go in the solution whereas the insoluble impurities settle down, यानी कि जो सॉल्युबल इम्प्योरिटीज है वो क्या होती हैं, सॉल्यूशन में चली जाती है, जबकि जो इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज होती हैं वो सेटल डाउन हो जाती हैं कंटेनर में। ठीक है, at the bottom of anode. और वो जो इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटीज हैं वो आपको कहाँ मिलेंगी बच्चों, एनोड साइड पर ही मिलेंगी हमेशा, और उसे आप क्या कहेंगे, एनोड मड कहेंगे। इस पर आप स्टार बना लीजिए क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है कभी-कभी कि एनोड मड होता क्या है। ठीक है, एनोड मड। एक बार मैं आपको एनिमेशन फिर से दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ पर कंटेनर है, इसमें हमने सॉल्यूशन भरा है। अब सॉल्यूशन कौन सा भरा है, इलेक्ट्रोलाइट। यहाँ पर पूरा आपका सेटअप क्रिएट हो गया, यानी कि सर्किट बन गया। यहाँ पर आप की लगा देंगे, यानी कि स्विच लगा देंगे। तो जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे तो स्विच ऑन करते ही क्या होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपके जितने इस सॉल्यूशन के अंदर क्या भरा हुआ है, देखिए C U S O four solution किसका भरा है हमने, इसमें कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन भरा है। अब देखिए जितने भी S O four two minus, जितने भी एस ओ फोर थे वो सब किस साइड आ गए, इस साइड आ गए। इस साइड का मतलब क्या है, ये, ये है आपका पॉजिटिव टर्मिनल और ये है आपका नेगेटिव टर्मिनल। यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल का मतलब क्या है, एनोड, राइट, और नेगेटिव टर्मिनल का मतलब क्या है बच्चों, कैथोड। क्लियर है इतना? अब देखिए पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ कौन से आयंस अट्रैक्ट होंगे जिन पर नेगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि प्लस चार्ज नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो इस वाले रीजन में जितने भी S O four two minus ions थे वो सब कहाँ गए, इस साइड आ गए। और इस साइड में जितने भी सी यू टू प्लस थे वो सब कहाँ चले गए, इस साइड में चले गए। यानी कि ये जो आपकी इम्प्योर रॉड है, ये जो रॉड है ये थिक है और ये वाली जो रॉड है ये थिन है। तो यहाँ पर कॉपर की जो रॉड है ये कैसी है, इम्प्योर है। कैसी है, इम्प्योर, इम्प्योर कॉपर रॉड है ये। ठीक है बच्चों, तो अब देखिए यहाँ पे सारी इम्प्योरिटीज निकलेगी और सारे Cu निकलेंगे। यहाँ पे क्या होगा, सारी इम्प्योरिटी इस साइड जमा हो जाएगी, ऐसे इस साइड में। तो यहाँ जो इम्प्योरिटी जमा हो रही है उसे आप क्या कहेंगे, एनोड मड कहेंगे। ठीक, और यहाँ से जो भी कॉपर के आपके, तो जितने भी सी यू टू प्लस निकलेंगे वो सब किस साइड चले जाएंगे, आपके कैथोड की साइड मूव कर जाएंगे। क्लियर है इतना? तो जितने भी यहाँ पे सी यू टू प्लस निकल रहे हैं वो सब इस रीजन में आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? क्योंकि कैथोड पर माइनस चार्ज है। ओके, तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आया है। देखिए यहाँ पर हो ये रहा है कि एनोड आपका पॉजिटिव है, कैथोड नेगेटिव है। एनोड पर प्लस चार्ज है, कैथोड पर माइनस चार्ज है। तो ये जो एनोड है यहाँ पर इम्प्योर कॉपर की रोड है, और जैसे ही आप यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे तो सारे जो कॉपर आयंस है वो यहाँ पर निकल निकल के किस साइड जमा होते जाएंगे, आपके कैथोड पर जमा होते जाएंगे। तो कैथोड की रोड जो है वो थिक हो जाएगी और ये वाली रोड थिन होती जाएगी, क्योंकि इसमें से सारी इम्प्योरिटी निकलकर कहाँ जमा हो जाएगी, एनोड साइड पर जमा हो जाएगी। और उसे आप क्या कहेंगे, एनोड मड कहेंगे। क्या कहेंगे आप इसको, एनोड मड। ओके, तो ये थे हमारे आज के तीनों मेथड्स। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कोरोजन। कोरोजन मैं आपको फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, एक बार फिर से देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर metals, metal and Non Metal वाला चैप्टर है, तो यहाँ पे मेटल का कोरोजन है, ठीक, तो इसलिए ये टॉपिक यहाँ पे दोबारा आया है। When a metal is expose to a substance moisture, जब आप मॉइस्चर के कांटेक्ट में उसको लाते हैं, एसिड के, एसिड के कांटेक्ट में लाते हैं या फिर आप वेपर के कांटेक्ट में लाते हैं किसी भी मेटल को, तो वो धीरे-धीरे खराब होने लगता है, उस पर ऑक्साइड की लेयर आ जाती है और वो कोरोड हो जाता है, वीक हो जाता है। ठीक है बच्चों, ये आपको मैं पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, आप सब जानते हैं कि कोरोजन क्या होता है। तो अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो तीन टाइप के आपके तीन एग्जाम्पल हमने पढ़े थे। कोरोजन ऑफ आयरन जिसमें हमने रस्टिंग पढ़ा था, सेकंड हमने पढ़ा था कोरोजन ऑफ कॉपर, और नेक्स्ट आपने पढ़ा था सॉरी, नेक्स्ट आपने पढ़ा था कोरोजन ऑफ सिल्वर, ठीक है। तो ये सारे मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ, सारी रिएक्शंस मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की है। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं, प्रिवेंशन ऑफ कोरोजन। अब जो हमने कोरोजन टॉपिक पढ़ा है तो उसमें क्या हो रहा है, Metal हमारा खराब हो गया है, अब हमें उसे प्रिवेंट करना है, उसको बचाना है, तो हम क्या मेथड्स अप्लाई कर सकते हैं। Corrosion can be prevented if object are not allowed come to contact with the damp air, यानी कि अगर आप एयर के कांटेक्ट में Metal को ना लाएं, Metal की सरफेस को ना लाएं, तो क्या होगा, उसमें कोरोजन नहीं होगा, right. Some common methods generally used are given below. अब यहाँ पे कुछ कॉमन मेथड्स दे रखे हैं, कौन-कौन से कॉमन मेथड्स हैं? या तो आप पेंटिंग कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे ये एक बॉक्स है, ये एक बॉक्स है, Metal का बना हुआ है, Metal की सरफेस है इसमें, ठीक है, Metal बॉक्स है, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, पेंट कर रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर पेंटिंग करके आप Metal को बचा सकते हो कोरोजन से। नेक्स्ट आप ऑयलिंग कर सकते हो या ग्रीसिंग कर सकते हो। जो मशीन के पार्ट्स होते हैं वो चलते चलते घिस जाते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन जनरेट हो जाता है, तो उसे बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसमें ऑयलिंग कर सकते हैं या फिर हम ग्रीसिंग भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन आप अच्छे से जानते हैं, मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया था कि हम आयरन के आर्टिकल्स जो होते हैं, आयरन के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उस पर जिंक की थिन लेयर चढ़ा देते हैं, जिंक की लेयर चढ़ जाती है by the help of electrolyting, है ना, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट वाला जो मेथड है जिसमें हम उसको डिप करते हैं कंटेनर में और वो, अ, जो जिंक की लेयर है वो उस कंटेनर पर आ जाती है, तो उसे आप क्या कहेंगे, गैल्वेनाइजेशन मेथड कहेंगे। तो इसी तरीके से आप मेथड्स लिख सकते हैं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि प्रिवेंशन ऑफ कोरोजन बताइए, तो आप पॉइंट्स लिख के आ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका टॉपिक अलॉय। अलॉय क्या होता है बेटा? अलॉय एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है जो कि दो या दो से ज्यादा Metal से मिलके बन सकता है, या फिर Metal और Non Metal से भी आप बना सकते हैं। ठीक है, अलॉय क्या है? दो या दो से ज्यादा मेटल्स का होमोजीनियस मिक्सचर है। होमोजीनियस मिक्सचर का मतलब ये होता है कि उसमें पार्टिकल साइज सेम है, एक जैसा दिखाई देता है। ठीक है, for example iron is the most widely used metal. Iron का यूज बहुत ज्यादा किया जाता है, but it is never use in the pure form. लेकिन आयरन को आप प्योर फॉर्म में यूज बिल्कुल नहीं कर सकते हो। अगर आप उसकी प्योर फॉर्म यूज करेंगे और अगर सपोज आपने उसको हीट किया तो वो मेल्ट हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि आयरन कैसा होता है बच्चों, सॉफ्ट होता है।
Stretch easily, easily stretch हो जाता है अगर उसको आपने हीट किया है, ठीक है, तो क्या होगा, वो स्ट्रेच हो जाएगा इजीली। जब वो गर्म होगा तो वो स्ट्रेच हो जाएगा। But when it is mixed with the small amount of carbon, अगर आप उसमें थोड़ा सा कार्बन मिक्स कर देते हैं तो क्या होगा, वो हार्ड हो जाएगा और स्ट्रॉन्ग भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेथड हम कहाँ यूज करते हैं, स्टील बनाने के लिए। एग्जाम्पल के हेल्प से समझते हैं। देखिए आपने इस तरीके से स्टील के बहुत सारे कंटेनर्स देखे हैं, आपके घर में भी बहुत सारे इसी तरीके के स्टील के कंटेनर्स रखे हुए हैं, ठीक है। तो उनमें क्या प्रेजेंट होता है बेटा, उनमें आयरन प्रेजेंट होता है 96 से लेकर 99.5% और कार्बन कितना होता है 0.5 से लेकर के 4% तक का कार्बन उसमें प्रेजेंट होता है। इसी तरीके से अगर हम ब्रॉन्ज कॉइन की बात करें तो ब्रॉन्ज कैसे बनता है, ब्रॉन्ज बनता है 78 टू 95% उसमें कॉपर होता है और 5 टू 22% उसमें टिन होता है। ये दो Metal से मिलके बनता है ब्रॉन्ज कॉइन। इसी तरीके से आप और भी अलॉयज पढ़ सकते हैं, जैसे कि आप ब्रास पढ़ सकते हैं, ठीक है। ब्रास कैसे बनता है बेटा, कॉपर और जिंक। कॉपर और जिंक का मिक्सचर होता है ब्रास। तो इसमें अप्रोक्स 70% आपका कॉपर होता है और 30% आपका जिंक होता है। इसी तरीके से यहाँ पे टिन का लगभग 5 टू 22% होता है और कॉपर का 78 टू 95% होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे अलॉयज। अलॉयज आपको ध्यान रखना है क्या होता है, दो या दो से ज्यादा मेटल्स का मिक्सचर होता है। मेटल्स का हम मिक्सचर क्यों बनाते हैं, क्योंकि हमें सब्सटेंस को स्ट्रॉन्ग बनाना होता है, उसको हार्ड बनाना होता है। ओके ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है अब आपके क्वेश्चंस। तो फर्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following pair will, uh, give displacement reaction. तो आपको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मैंने फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ाई है और इस चैप्टर में भी आपने पढ़ी है। NaCl solution and copper metal, MgCl solution and aluminium metal. अब मैंने आपको रिएक्टिविटी बहुत अच्छे से पढ़ाई है, अगर आपको रिएक्टिविटी पता है तो आप आसानी से बता पाएंगे कि इसका आंसर क्या है। तो इसका आंसर आप बताइए मुझे क्या है। NaCl का सॉल्यूशन है और उसमें कॉपर Metal को ऐड किया गया है, तो कौन हाईली रिएक्टिव है, सोडियम हाईली रिएक्टिव है, इसलिए रिएक्शन नहीं होगी। यहाँ पे जो आपका सोडियम Metal है वो हाईली रिएक्टिव है। इसी तरीके से मैग्नीशियम Metal भी हाईली रिएक्टिव है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम। इसी तरीके से आयरन भी हाईली रिएक्टिव है एज कंपेयर टू कॉपर, ठीक। और अगर यहाँ पे नेक्स्ट की बात करें तो यहाँ पर दिया हुआ है सिल्वर, और यहाँ क्या दिया हुआ है? कॉपर। तो कॉपर हाईली रिएक्टिव है एज कंपेयर टू सिल्वर, इसलिए आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। AgNO3 के सॉल्यूशन में अगर आप कॉपर मेटल को ऐड करते हो तो कॉपर नाइट्रेट का फॉर्मेशन हो जाएगा और Ag अलग हो जाएगा, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following method is suitable for the prevention of iron, uh, fry pan from the rusting. अब आप फ्राई पैन है आयरन का, उसे रस्टिंग से कैसे बचाएँगे? ऑब्वियसली आप क्या करेंगे, लेयर चढ़ा देंगे उस पर जिंक की। मैंने जस्ट अभी आपको थोड़ी देर पहले अलॉय पढ़ाया था और उसके पहले मैंने आपको क्या पढ़ाया था, प्रिवेंशन ऑफ कोरोजन पढ़ाया था, ठीक है। तो वहां मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया था क्या करेंगे बच्चों, हम गैल्वेनाइजेशन करेंगे। गैल्वेनाइजेशन का मेथड हम वहां पे अप्लाई करेंगे, यानी कि हम जिंक की लेयर चढ़ा देंगे किस पर, आयरन का जो आपका पैन है उस पर, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the element react with oxygen. एक एलिमेंट है जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और कोई कंपाउंड बनाता है जिसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा है बच्चों, हाई है, ठीक। This compound is also soluble in water, और वो जो कंपाउंड है वो वाटर में भी सॉल्यूबल हो जाता है। तो बताइए ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्ट करेगा और उससे जो कंपाउंड बनेगा वो वाटर में सॉल्यूबल होगा। तो सही ऑप्शन है इसका कैल्शियम। क्यों है इसका आंसर सही कैल्शियम? क्योंकि जो कैल्शियम होता है बेटा सी ए, अगर आप उसकी रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ करवाएंगे तो यहाँ पे क्या फॉर्मेशन हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसको बैलेंस कर देंगे, यहाँ पे टू लगा देंगे, यहाँ पर टू लगा देंगे। अब हमारे पास ऑक्साइड आ गया, यानी कि अब हमारे पास वो कंपाउंड आ चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड को किस में ऐड करना है हमें, वाटर में ऐड करना है। वाटर में डिसॉल्व हो जाएगा ये, ऐसा कह रहा है स्टेटमेंट, राइट। तो वाटर में डिसॉल्व होकर यहाँ पे क्या बनेगा आपके पास, आपके पास बनेगा क्विक, यहाँ पे ये क्विक लाइम है, इसको क्या कहते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम कहते हैं। और ये क्या है आपका, slaked lime. Okay, slaked lime का मतलब है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो ये भी मैं आपको फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन है ये एक। यहाँ पे क्या हो रहा है, कैल्शियम ऑक्साइड वाटर में रिएक्ट कर रहा है और स्लैक्ड लाइम जो बुझा हुआ चूना है जिसको आप व्हाइट वॉशिंग कहते हो उसका फॉर्मेशन हो रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आपका कि जो आपकी फूड कैंस होती हैं Coated with tin, उसको टिन से क्यों कोटेड किया जाता है? अब ऑप्शंस दिए हुए हैं आपको कि जो जिंक है वो कॉस्टली होता है टिन के कंपैरिजन में, या फिर जिंक का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई होता है टिन के कंपैरिजन में, या फिर जिंक जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है टिन के कंपैरिजन में, या फिर जो जिंक है वो लेस रिएक्टिव है टिन के कंपैरिजन में। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि सी ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है कि जो जिंक है वो हाईली रिएक्टिव है एज कंपेयर टू टिन, इसलिए हम क्या करते हैं टिन के बनाते हैं कंटेनर्स, जो कैंस बनाई जाती हैं ताकि वो रिएक्ट ना करे इजीली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, you are provided with a hammer. आपको एक हैमर दिया हुआ है, बैटरी दी, दी हुई है और बल्ब दिया हुआ है, साथ ही आपको दिया हुआ है वायर और स्विच। ये आपको कुछ थिंग्स दे रखी हैं। अब वो क्या बोल रहा है, how could you use them to distinguish between samples, metals and non metals. आप कैसे कंसीडर करेंगे, कैसे आप बताएंगे कि पर्टिकुलर चीज Metal है या फिर Non Metal है? तो ऑब्वियसली हम उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखकर ये चीज पता लगा लेंगे। कैसे पता लगाएंगे हम कि अगर हमारे पास हैमर है तो हैमर किसका बना होता है, आयरन का बना होता है, राइट। आयरन एक Metal है, आप जानते हो। अगर आप हैमर को बीट करोगे, है ना, तो क्या होना चाहिए, अगर वो बीट होकर शीट में कन्वर्ट हो रहा है, इसका मतलब वो मेलिएबल है। पढ़ा था हमने मेलिएबल, मेलिएबिलिटी, डक्टिलिटी, मैंने आपको पढ़ाया था स्टार्टिंग में, सेकंड लेक्चर में या फर्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, Metal जो है वो शीट में कन्वर्ट हो रहा है, इसका मतलब वो मेलिएबल है। और क्योंकि ये मेलिएबिलिटी की प्रॉपर्टी को शो कर रहा है, इसलिए क्या है, ये एक Metal है। और अगर ये Metal नहीं होता तो फिर क्या होता, Non Metal, ठीक है। Similarly we can use the battery, bulb, wire. अब ये जो चीजें हैं इनको भी हम ऐसे ही यूज कर सकते हैं, ऐसे तरीके से हम अप्लाई कर सकते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज को कि अगर हम इसमें से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करें और अगर इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड होती है, पास होती है, कंडक्ट होती है, इसका मतलब वो एक Metal है, अदरवाइज वो एक Non Metal है। क्लियर है? इसका बी पार्ट देखते हैं। बी पार्ट क्या कहता है? बी पार्ट कहता है कि assess the usefulness of these test. अभी आपने जो टेस्ट किया है Metal और Non Metal में, एक बार तो आपने उसको बीट किया तो वो मेलिएबल हो गया, और एक बार आपने उसमें से करंट पास की तो उसमें से करंट फ्लो हो रही थी, ठीक। तो आपने किस तरीके से, किस बेस पर आपने डिस्टिंग्विश किया, तो हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे उसको डिस्टिंग्विश किया है, लेकिन यहाँ पर केमिकल प्रॉपर्टीज की कोई बात नहीं हुई है, ठीक है। हमने सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पर ही डिस्टिंग्विश किया है कि हाँ ये पर्टिकुलर चीज Metal है और ये पर्टिकुलर चीज Non Metal है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो बच्चों ये जो क्वेश्चन आंसर है ये आपके एनसीईआरटी के ही क्वेश्चन आंसर हैं और मैं चाहती हूँ कि आप अपना जो एनसीईआरटी है उसे बहुत स्ट्रॉन्ग कर लें, सारे क्वेश्चंस आपको आने चाहिए क्योंकि मैं कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं कर रही हूँ, ऑलमोस्ट मैंने आपको सारे ही क्वेश्चन करवाए हैं, ठीक है। व्हाट आर एम्फोट्रिक ऑक्साइड, ये क्वेश्चन भी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ एक बार, एक बार और देख लेते हैं कि एम्फोट्रिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं। तो बच्चों एम्फोट्रिक ऑक्साइड्स ऐसे ऑक्साइड्स होते हैं जो बेस और एसिड दोनों की तरह बिहेव करते हैं, एक act like acids as well as bases. इन्हें आप क्या कहेंगे? एम्फोट्रिक ऑक्साइड्स कहेंगे। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल आप क्या-क्या पढ़ सकते हैं इनके? आप पढ़ सकते हो zinc oxide, zinc oxide acid के साथ भी रिएक्ट करता है और बेस के साथ भी रिएक्ट करता है। इसी तरीके से A L two O three aluminium oxide. Okay बच्चों, एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी क्या है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करता है, दैट मीन्स कि वो एक एम्फोट्रिक ऑक्साइड है। ओके, तो अभी तक हम सिक्स क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं। आई होप आपको मजा आ रहा है और आप प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number seven, in the electrolytic refining. जब आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग करते हैं, अभी अभी हमने थर्ड वाला मेथड पढ़ा था इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, जिसमें क्या हो रहा था, हमने Metal को मेल्ट किया था। अब ये Metal को नाम दे रहा है कैपिटल एम, ठीक है। वो बोल रहा है कि what would you take as the anode, cathode and electrolyte. अब आपको ये बताना है कि आप एनोड पर क्या लेंगे, कैथोड पर क्या लेना है आपको, और आपको सॉल्यूशन कौन सा लेना है, ठीक। देखिए इन दी इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, जब आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग करते हैं तो क्या होता है, एनोड, एनोड पर आप क्या लेते हो, इम्प्योर Metal. अभी आपने जो कंटेनर देखा था उसमें क्या हो रहा था, इस तरीके से आपने एक थिक रोड को इंसर्ट किया था उसमें, यहाँ पे आपकी बैटरी थी, यहाँ पे आपका स्विच था, ठीक, और यहाँ पर जो है थिन रोड थी। क्लियर है? तो ये वाली कौन सी रोड थी आपकी, ये थी थिक, थिक कॉपर रोड। तो आप इसको क्या कह रहे थे, आप कह रहे थे इसको, क्योंकि ये पॉजिटिव टर्मिनल है तो इसलिए आप इसको एनोड कह रहे थे, राइट। और ये कैसी थी बच्चों, ये इम्प्योर भी थी, ठीक है, यानी कि जो थिक रोड थी कॉपर की वो कैसी थी? इम्प्योर थी। यानी कि आपने जो कॉपर metal एम लिया है एनोड पर, वो कैसी रोड होनी चाहिए एनोड पर? इम्प्योर metal की रोड हमें लेनी है। और कैथोड पर कैसी होनी चाहिए? एक स्ट्रिप लेनी है आपको पतली सी metal की, जो कि कैसी होनी चाहिए? प्योर। तो ये कैसी है? प्योर metal स्ट्रिप है। इतना क्लियर है? और बच्चों यहाँ पे जो आपने सॉल्यूशन भरा था वो आपको इस metal से रिलेटेड ही भरना है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? Solution of salt, salt solution लेना है ऑफ the metal M. जो metal है, जैसे यहाँ पे कॉपर metal है, तो आप कॉपर का ही कोई सॉल्यूशन लेंगे, जैसे हमने यहाँ पर लिया था C U S O four copper sulphate. अगर आप यहाँ पे सिल्वर लेते हैं तो फिर आप ए जी एन ओ थ्री ले सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको ध्यान रखना है कि आपको एनोड साइड पर इम्प्योर कॉपर की रोड या कोई भी metal की रोड लेनी है, और जो आपका कैथोड साइड है उस साइड क्या लेना है आपको? प्योर रोड लेनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्युष ने क्या किया बेटा, यहाँ पे सल्फर पाउडर को हीट किया। ठीक, स्पैचुला में लेकर उसने हीट किया उसको। He collected the gas evolve in the inverted test tube. अब उसने क्या किया, देखिए यहाँ पे स्पैचुला है, स्पैचुला में उसने क्या हीट किया, सल्फर पाउडर को हीट किया। ठीक है, अब सल्फर पाउडर हीट करने में उसे क्या मिल रहा है, गैस मिल रही है। अब वो जो गैस मिल रही है बच्चों, उसने एक इन्वर्टेड टेस्ट ट्यूब लिया और उसके अंदर कलेक्ट कर लिए उस गैस को। आगे क्या बोल रहा है वो, और फिर वो उसको ट्रीट करवा रहा है नेक्स्ट वाटर के साथ। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि what will be the action of gas, gas का एक्शन क्या होगा ड्राई लिटमस पेपर पर और मॉइस्ट लिटमस पेपर पर। ड्राई लिटमस पेपर का मतलब ये है कि उसमें वाटर प्रेजेंट नहीं है, तो that means यहाँ पे एच टू ओ प्रेजेंट नहीं है, और मॉइस्ट का मतलब है कि वहां पे एच टू ओ प्रेजेंट है। ठीक, और इसके साथ आपको एक केमिकल रिएक्शन भी लिखकर दिखानी है। तो हमारा आंसर है there will be no action on the dry litmus paper. Dry litmus paper पर कोई एक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो गैस रिलीज हो रही है उसका कोई एक्शन नहीं होगा ड्राई लिटमस पेपर पर। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वहां पर एच टू ओ मॉलिक्यूल प्रेजेंट ही नहीं है, तो हाइड्रोनियम आयन बनने का कोई चांस ही नहीं है वहां पर। ठीक है, since the gas is sulphur dioxide, और जैसा कि आप जानते हैं कि आपने सल्फर को गर्म किया है बच्चों, तो यहाँ पे कौन सी गैस प्रोड्यूस होगी? सल्फर डाइऑक्साइड ही गैस प्रोड्यूस होगी। It turns moist blue litmus paper to red. अब यहाँ पे क्या होगा कि जो मॉइस्ट लिटमस पेपर होगा वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों, आपका रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, because sulphur dioxide Sulphur dioxide react with moist और moisture to form sulphurous acid. तो उससे क्या बन जाएगा? सल्फरस एसिड बन जाएगा। दैट मीन्स मैं ये रिएक्शन यहाँ लिख देती हूँ। देखिए आपने लिया सल्फर, सल्फर को आपने रिएक्ट करवाया किसके साथ? सल्फर को आपने हीट किया तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही हीट किया ऑब्वियसली, राइट। तो क्या बना बच्चों, कौन सी गैस बनी? सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हुई। और सल्फर डाइऑक्साइड कैसी नेचर की होती है? एसिडिक नेचर की होती है। मैंने आपको सिखाया था कि जो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स होते हैं वो कैसी नेचर के होते हैं? एसिडिक नेचर के होते हैं। अब देखिए इन्वर्टेड टेस्ट ट्यूब जो है उसमें कौन सी गैस है? SO2। अब SO2 के पास में जब आप मॉइस्ट लिटमस पेपर लेके आएंगे तो उसमें क्या प्रेजेंट है आपका? H2O प्रेजेंट है। और H2O के साथ रिएक्ट करके यहाँ पे क्या बनेगा? H2SO3। कौन सा एसिड बनेगा? सल्फरस एसिड बनेगा। H2SO3 मतलब क्या है आपका? सल्फरस एसिड है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 9। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि आपको रस्टिंग, आयरन जो है उसकी रस्टिंग से बचाने के लिए दो प्रिवेंशन आपको बताने हैं, दो प्रिवेंट मेथड आपको बताने हैं, ठीक। तो फर्स्ट तो ये है कि आप ऑयलिंग कर सकते हो, ग्रीसिंग कर सकते हो, पेंटिंग कर सकते हो। ये मैंने अभी अभी आपको टॉपिक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। बाय अप्लाइंग ऑयल, ग्रीस और पेंट, आप पेंट भी अप्लाई कर सकते हो सरफेस पर। बिकम्स वाटरप्रूफ, जब आप ये चीज़ अप्लाई करोगे तो वो वाटरप्रूफ बन जाएंगी। And moisture and oxygen in the air, यानी कि एयर में जो ऑक्सीजन है और मॉइस्चर है वो कांटेक्ट नहीं कर पाएगा किससे? डायरेक्ट आपकी आयरन से, ठीक। डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं रह पाएगा उसका, तो लेयर खराब नहीं होगी मेटल की। हेंस रस्टिंग इज प्रिवेंटेड। तो इसी तरीके से आप रस्टिंग से बचा सकते हैं अपने मेटल्स को। नेक्स्ट है आपका गैल्वेनाइजेशन। तो गैल्वेनाइजेशन में हम क्या करते हैं, जिंक की लेयर चढ़ा देते हैं, कोटिंग कर देते हैं किसकी, layer of zinc on the metal surface, right. यानी कि मेटल के जो आर्टिकल्स होते हैं उसको डिप कर दिया जाता है जिंक वाले सॉल्यूशन में। इतना क्लियर है, ये आपको अच्छे से समझ आ गया। आप लोग प्रॉपर नोट्स बनाइए और क्वेश्चन आंसर लिखिए आप लोग, क्योंकि आप जितना ज़्यादा लिखेंगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी और बोर्ड एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है इससे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका रीज़न आपको बताना है। किस लिए रीज़न बताना है कि जो आपका प्लेटिनम है, गोल्ड है और सिल्वर है, ये तीनों ही आपके ऐसे मेटल्स हैं जो कि लेस रिएक्टिव होते हैं। तो इनकी ज्वेलरी ही आप क्यों बनाते हैं, आप आयरन की ज्वेलरी क्यों नहीं बनाते हैं बेटा? क्यों नहीं बनाते हैं? क्योंकि उसमें रस्टिंग जल्दी हो जाती है, वो जल्दी खराब हो जाता है, राइट।
तो हमारा रीजन क्या है? रीजन है क्यों बनाई जाती है? Because they are less, sorry, they are less reactive and more lustrous. कैसे होते हैं वो? बहुत ज्यादा शाइनी होते हैं, चमकदार होते हैं। Also they are very less reactive, और वो रिएक्शन भी नहीं करते हैं एनवायरनमेंट में, ठीक, और साथ ही वो जल्दी खराब भी नहीं होते हैं। तीन आपके यहाँ पे रीजंस हैं कि एक तो बहुत ज़्यादा लस्चरस होते हैं, शाइनी सरफेस होती है। नेक्स्ट है आपका कि वो लेस रिएक्टिव होते हैं, रिएक्ट करके खराब भी नहीं होंगे और ख-, अ, सॉरी कोरोजन में उनमें नहीं लगेगा, राइट, खराब भी नहीं होंगे वो। Sodium, potassium and lithium are stored under oil. अब ये जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स हैं, आप इनको स्टोर करके रखते हो ऑयल में। कौन से ऑयल में स्टोर करते हो? केरोसिन ऑयल में। मैंने ये क्वेश्चन आपको पहले करवाया था, इसी टाइप का एक क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम क्यों कर रहे हैं, रीजन पूछ रहा है वो, क्योंकि जो ये मेटल्स होते हैं ये कैसे होते हैं? हाईली रिएक्टिव होते हैं। अब क्योंकि ये हाईली रिएक्टिव होते हैं बच्चों, तो ये एयर के साथ रिएक्ट कर जाते हैं और वाटर के साथ रिएक्ट कर जाते हैं विगरसली, मतलब बहुत तेजी से, फास्ट, रैपिडली रिएक्ट कर जाते हैं। Therefore they are kept immersed in kerosene oil, इसीलिए उन्हें केरोसिन ऑयल में डिप करके रखा जाता है ताकि वो एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में ना आ पाए और आप उन्हें प्रिवेंट, प्रिवेंट कर सकें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। ए और बी पार्ट हम कर चुके हैं। C part, aluminium is highly reactive metal. आप जानते हैं कि एल्यूमिनियम की रिएक्टिविटी ठीक ठाक होती है, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं होती, बहुत कम भी नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे लिख रहा है कि हाईली रिएक्टिव Metal है, yet it is used to make utensils for cooking. तो यहाँ पे कुकिंग के इसके यूटेंसिल्स बनाए जाते हैं एल्यूमिनियम से, आप जानते हैं क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि एक तो वो यहाँ पे हाईली रिएक्टिव है, दूसरा क्या है, it is resistant to corrosion, वो कोरोजन को बचाता है, कोरोजन से बचाता है। कैसे बचाता है वो देखते हैं। दिस इज बिकॉज, ऐसा इसलिए क्योंकि जो एल्यूमिनियम है आपका वो रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ। अब अगर एल्यूमिनियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा तो बताइए क्या बनेगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा, राइट। तो यहाँ पे थिन लेयर बन जाएगी किसकी बच्चों, ऑक्साइड की, है ना, मेटल ऑक्साइड बन जाएगा। This oxide layer is very stable, और ये स्टेबल होगी और प्रिवेंट करेगी फर्दर एल्यूमिनियम का जो फर्दर यहाँ पे कोरोजन होगा उससे बचाएगी एल्यूमिनियम को। Also it is light in weight, और हल्की भी होती है वेट में, और अ, गुड कंडक्टर होती है हीट की। यानी कि अगर आप इसके यूटेंसिल्स बनाएंगे तो आप अगर उसको एलपीजी गैस पर रखेंगे तो आपका खाना भी जल्दी बन जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हीट भी जल्दी प्रोवाइड हो रही है, कंडक्ट हो रही है, ठीक है।
तो इसीलिए आप इसका use as a cooking utensils करते हैं। क्या क्या रीजंस थे आपके? एक तो स्टेबल होता है, यानी कि जैसे ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है एल्यूमिनियम तो वो लेयर बना लेता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, और वो जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर होती है वो फर्दर कोरोजन से बचाती है metal को या फिर यूटेंसिल्स को, ठीक है। नेक्स्ट डी पार्ट देखते हैं। डी पार्ट क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, you must have seen tarnished copper vessels being clean. आपने देखा होगा कि जो कॉपर वेसल होता है उसमें ग्रीन ग्रीन सी कोटिंग आ जाती है, वो खराब हो जाता है और फिर उसको घिसा जाता है, उसको क्लीन किया जाता है लेमन या फिर टमरिंड जूस से, इमली के जूस से या फिर लेमन जूस से। Explain why these sour substances are effective cleaning, uh, to the vessels. यानी कि इफेक्टिव क्लीनिंग क्यों मिलती है? क्यों मिलती है? क्योंकि आप जानते हैं कि लेमन एक एसिडिक सब्सटेंस है और टमरिंड भी एक एसिडिक सब्सटेंस है। आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट आंसर क्या कहता है? Copper react with moist carbon, carbon dioxide, ठीक है। तो कॉपर क्या करता है? कार्बन डाइऑक्साइड मॉइस्चर के साथ तो क्या बनाता है? कॉपर कार्बोनेट का फॉर्मेशन करता है। कॉपर कार्बोनेट बन जाता है और यहाँ पे क्या होता है? Copper vessel loses its shine, यानी कि जो ब्राउन शाइनी सरफेस होती है कॉपर की वो लॉस हो जाती है due to the formation of copper carbonate. और धीरे-धीरे सब्सटेंस कैसा होता जाता है, उसमें ग्रीनिश सब्सटेंस बनता जाता है जो कि है कॉपर कार्बोनेट। ये मैंने आपको रिएक्शन अच्छे से पढ़ाई है प्रीवियस लेक्चर्स में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा? सिट्रिक एसिड, सिट्रिक एसिड किसमें होता है? लेमन में होता है, ठीक। लेमन में, लेमन में कौन सा एसिड होता है? सिट्रिक एसिड, ठीक है। और यहाँ पे एक और सब्सटेंस दिया हुआ है आपको, टमरिंड। टमरिंड में कौन सा एसिड होता है? Tartaric, okay, tartaric acid present होता है। तो अगर फॉर्मूला की बात करें तो इसका फॉर्मूला लिख लीजिए C six H eight O seven, और अगर टार्ट्रिक एसिड का फॉर्मूला की बात करें तो C four H six O six, ठीक है, लिख लीजिए। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, ठीक, इतना क्लियर है। अब क्योंकि यहाँ पे एसिड के साथ रिएक्ट करवाया जा रहा है किसको, जो कॉपर कार्बोनेट है वो कैसी नेचर का है बेटा? बेसिक नेचर का है, ठीक। That's why tarnished copper vessel are cleaned with the lemon और tamarind juice to give the surface of copper vessel its characteristic lustre, यानी कि वापस से उसकी चमक वापस लाने के लिए क्या किया जाता है, एसिड का यूज किया जाता है वहाँ पे, क्योंकि जो कॉपर कार्बोनेट है वो बेसिक नेचर का है और जब आप उसकी रिएक्शन लेमन जूस से या फिर टमरिंड जूस से कराते हैं तो वो न्यूट्रलाइज हो जाता है और वापस से उसकी शाइन आपको दिखाई देती है। तो इस तरीके से आप कॉपर को बचा सकते हैं, उसकी शाइनी सरफेस को वापस ला सकते हैं। अगर वो हाँ बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं हुआ है तो वापस ला सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है तो फिर वहाँ पे क्या हो गया, कंप्लीट कोरोजन हो गया, दैट मीन्स वहाँ पे ग्रीन कलर का कॉपर कार्बोनेट बन गया। आपने सिक्के देखे होंगे, जो कॉपर के पुराने सिक्के होते हैं वो ग्रीनिश होते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, मेटेलिक ऑक्साइड्स। अब यहाँ पे मेटेलिक ऑक्साइड्स दे रखे हैं, किसके, zinc, magnesium, copper were heated with the following metals. अब यहाँ पर ये आपके जो metal, मेटेलिक ऑक्साइड्स हैं, इनको आपने कुछ मेटल्स के साथ हीट करना है। जैसे कि आपको दिया हुआ है जिंक ऑक्साइड, अगर जिंक ऑक्साइड को अगर आप जिंक के साथ ही हीट करेंगे तो क्या यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट होगा? यहाँ पे आपको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बतानी है, तो क्या जिंक जिंक को डिस्प्लेस करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। ठीक है, आंसर में हम देखते हैं इसको। ठीक है, ये हमारा आंसर है। देखिए यहाँ पे metal क्या दिया हुआ था, जिंक दिया हुआ, तो, तो क्या जिंक जिंक को डिस्प्लेस कर देगा? बिल्कुल नहीं करेगा। ठीक, तो यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होगी। मैग्नीशियम, क्या मैग्नीशियम रिएक्ट कर देगा जिंक को? क्योंकि हमने रिएक्टिविटी सीरीज में पढ़ा था, कैसे पढ़ा था, केदारनाथ बाबा का मंगू, पहले मंगू आता है, राइट, फिर मंगू आलू जरा, जरा नीचे आता है, दैट मीन्स जिंक बाद में आता है और मैग्नीशियम पहले आता है, इसलिए यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, कॉपर डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा जिंक को, क्योंकि कॉपर तो हाइड्रोजन के भी बाद में आता है, राइट। फिर नेक्स्ट है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड। नेक्स्ट जो आपका ऑक्साइड है वो है मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड की रिएक्शन अगर आप जिंक से कराएँगे तो नहीं होगी, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया कि मैग्नीशियम कैसा है, हाईली रिएक्टिव है as compare to zinc, right. तो यहाँ पर भी कोई रिएक्शन नहीं होगी क्योंकि मैग्नीशियम मैग्नीशियम से रिएक्ट नहीं करेगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पे कॉपर, क्या कॉपर डिस्प्लेस कर पाएगा मैग्नीशियम को? बिल्कुल नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि कॉपर लेस रिएक्टिव है एज कंपेयर टू मैग्नीशियम। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड, क्या कॉपर ऑक्साइड के सॉल्यूशन में अगर आप जिंक को ऐड कर दें तो क्या जिंक ऐड करेगा? हाँ बिल्कुल करेगा, तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पे मैग्नीशियम है और वहाँ पे कॉपर है, तो क्या डिस्प्लेसमेंट होगा? हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैग्नीशियम हाईली रिएक्टिव है एज कंपेयर टू कॉपर, ठीक। और यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होगी, ठीक। क्यों नहीं होगी? क्योंकि वो उसको डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है, उसकी रिएक्टिविटी कम है। ओके, तो अभी तक हम आपको 12, अ, क्वेश्चंस कंप्लीट करवा चुकी हूँ मैं, तो अभी तक हमने 12 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि which metal do not corrode easily, कौन सा metal है जो जल्दी कोरोड नहीं होगा? तो आप इसका आंसर बहुत इजीली दे सकते हैं क्योंकि पूरा चैप्टर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, राइट। तो यहाँ पे metal पूछ रहा है, जो लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो आपके कौन-कौन से हो सकते हैं? सिल्वर हो सकता है, गोल्ड हो सकता है, प्लेटिनम हो सकता है। तो ऐसे मेटल्स को आप यूज कर सकते हो जो कम खराब होंगे। दैट मीन्स कि खराब तो होंगे लेकिन बहुत टाइम लगेगा उनको खराब होने में। अब जैसे जो सिल्वर है वो सिल्वर काली पड़ती है लेकिन उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है खराब होने में, इतनी जल्दी उस पर एनवायरनमेंट का कोई इफेक्ट नहीं होता है। The less reactive metal do not corrode easily, जो कम रिएक्टिव metal होते हैं वो आसानी से कोरोड नहीं होते हैं। That's why gold plating provide high resistance, यानी कि जो सब्सटेंसेस होते हैं या अदर ज्वेलरीज होती हैं उन पर भी गोल्ड प्लेटिंग की जाती है, राइट। तो वो कोरोजन से हेल्प करती हैं, इसलिए हम वहाँ पे गोल्ड प्लेटिंग का यूज़ करते हैं। हम कहते हैं ना सोने का पानी चढ़ाया है या फिर चांदी का चढ़ाया है, ठीक है। तो यहाँ पे metal का यूज़ क्यों किया जा रहा है गोल्ड का? क्योंकि गोल्ड कैसा है? गोल्ड इज लेस रिएक्टिव, ठीक है, gold is less reactive metal. और आप यहाँ पे सिल्वर भी लिख सकते थे और आप यहाँ पे प्लेटिनम भी यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ऐसा ही metal पूछा है जो कि आसानी से खराब ना हो, जल्दी उसका कोरोजन ना हो। तो ओके स्टूडेंट्स, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया है। Metal Non Metal मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, सारे टॉपिक्स पढ़ाए हैं, मेटलर्जी भी हमने काफ़ी अच्छे से पढ़ लिया। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो Motion Foundation channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो को शेयर करना और मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much.